कि मिली बाग हर गाडेनर का चिंता का करण बन जाता है गर्मी के मौसम में पेर पौधों में ये देखते ही देखते चा जाते हैं पेर का फूल फल सब बरबाद करके छोड़ता है यहां तक कि अगर इसका बिनास ना किया जाए तो पेर को खतम ही कर देते हैं इस एपिसोड में मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि मैं किस प्रकार से मीली बाग से छुटकड़ा पाता हूँ और मीली बाग के बारे में कुछ जरूरी बातें जो हर करडेनार को जानना जरूरी है मीली बाग गूरहल लवार्ज के लिए एक आतंख जैसा है और मिली बाग भी गूरहल पर सबसे ज़्यादा आक्रमन भी करता है मिली बाग से बचने के लिए पहला काम जो मैं करता हूँ और जो आपको भी करना होगा वो है regular inspection अगर ऐसा मुड़े हुए पत्ते नजर आए तो हो सकता है पेर पर मिली बाग आक्रमन कर चुका है अगर ऐसा है तो जितना जल्दी हो सके उसे खतम करता हूँ और आसानी से मैं मिली बाग से छुट करा भी पा लेता हूँ ये growing tips पर अपना colony बना लेते हैं और वही से पेर का रस सोशन करके अपना पेर भरते हैं साम के समय मैं ये treatment करता हूँ इसमें पेर पर trace कम परते हैं क्योंकि इसमें होता है नारियल तेल, नीम और करपूर जो ज़्यादा धूब में बेर के सौफ्ट टीशूज को खानी पहुँचा सकता है इसमें मौजूद करपूर का और नारियल तेल का कमाल देखिए प्रे से पानी मिली बग के ऊपर परते ही इसका सफेद पाउडरी कोटिंग गायब होता जा रहा है इसी पाउडरी कोटिंग के अंदर मिली बग अंडे छुपा के रखते हैं अपने आसपास ये साधरन पानी या डीश वाशे जाते नहीं है लेकिन इससे बिलकुल साफ आक्रमी तंग्स को बाहर के तरब लाके स्प्रे करना होगा पेर से आके मिली बग्स पॉप में ना गिरे और स्प्रे के बाद पानी भी पॉटिंग स्वाइल में ना गिरे हर एक किप को ध्यान से एक के बाद एक इस तरह से जेट स्प्रे मोड में वाश करना होगा एक भी मिली बग्स या इसके अंडे ना रह जाए देखिए जमीन में गिरे हुए लगभग हर एक मिली बाद मर चुके हैं एक आद जो है वो भी मर जाएगा अब चलते हैं इस रामबान इलाज के बारे में स्प्रे बॉटल में आपको एक लिटर बिशुद्ध पानी लेना होगा नल का पानी या ट्याप वाटर आप ले सकते हैं इसमें डालना होगा 5 एमल मेडिकेर सेमपू 5 रुपे में मिल जाता है ये 5 एमल इसमें रहते हैं एक लिटर पानी में बहुत अच्छा स्प्रे बन जाता है मेडिकर सेमपू का तीन में इंग्रेडियन्स है नारियल तेल नीम और करपूर मैं इस तरह से मेडिकर समपू पानी के साथ स्प्रे करके मिली बाग से छुटकाड़ा पा लेता हूँ ये 100% टेस्टेड हुए हैं मिली बाग के लिए आप जब भी चाहे इसका उप्योग कर सकते हैं आपके फुल फल या किसी भी पेर को अगर मिली बाग का आक्रमन है तो आप जरूर एक बार यूज़ करके देखिए मिलते हैं अगले एपिसोड में तब तक के लिए नमस्कार हुआ है प्रूब बजयर जब खुआ है हुआ है अगले टेस्ट प्रूब झाल झाल